जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मई माह 2020 के पहले दो दिन, एक और 2 मई के singh rashifal के बारे में। ये दो दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में क्या ग्रह नक्षत्रों की स्थिति होगी, योग क्या बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके पारिवारिक स्थिति, शिक्षा पर, कामकाज पर, आपके प्रेम जीवन पर, सभी के सभी क्षेत्रों पर उनका प्रभाव कैसा होगा, ये हम जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए हम जान लेते हैं कि इन दो दिनों में तिथि और नक्षत्र कैसे रहने वाले हैं। तो एक मई की हम बात करते हैं। एक मई वैशाख मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है। अश्लेषा नक्षत्र इस दिन रहेगा और इस दिन वृद्धि योग बन रहा है। साथ ही पूरा दिन रवि योग भी बनने वाला है, जो बेहद खास योग माना जाता है। ये शुक्रवार का दिन है। सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में है, चंद्रमा कर्क राशि में है सुबह तक, उसके बाद सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। 2 मई की बात करते हैं। वैशाख मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, जिसे सीता नवमी भी कहा जाता है, जानकी नवमी भी कहा जाता है। मघा नक्षत्र रहेगा। रवि योग बन रहा है इस दिन भी, पूरा दिन पार करके रवि योग बन रहा है, जो बेहद खास है। ये शनिवार का दिन है। सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में है और चंद्रमा सिंह राशि में विराजमान है, यानी आपके लगन में चंद्रमा की स्थिति है। तो ऐसे में चंद्रमा आपके लिए कैसे रिजल्ट लेकर आएगा? देखिए, चंद्रमा जो है वो मन के कारक ग्रह माने जाते हैं। मन के कारक ग्रह लगन में बैठेंगे। लगन होता है जो पहला भाव होता है हमारा, उससे हम अपने व्यक्तित्व को देखते हैं, अपने जीवन में होने वाले हर तरह के सुख को देखते हैं। तो ऐसे में चंद्रमा का लगन में बैठना एक तो मानसिक रूप से आपको शांति देने वाला होगा। सिंह राशि के जो जातक होते हैं काफ़ी उग्र स्वभाव के होते हैं, क्योंकि इनकी राशि का स्वामी सूर्य है जो सबसे ज़्यादा तेजस्वी है। ऐसे में आपको मानसिक शांति मिलेगी और चंद्रमा की ये स्थिति आपके लिए कुछ नए अवसर भी लेकर आएगी। इन दो दिनों में आपको कुछ नए अवसर और उनके द्वारा आपको सफलता प्राप्त होगी। कुछ जो सरकारी क्षेत्रों से जुड़े लोग हैं, किसी भी तरह से आप किसी सरकारी काम से जुड़े हैं या सरकारी नौकरी आप करते हैं, तो आपको अच्छी सफलता मिलने के संकेत यहाँ बने हुए हैं। इस दौरान आपको अपने पिता के साथ, पिता का साथ मिलेगा किसी काम के लिए, या फिर पिता तुल्य जो व्यक्ति हैं उनका साथ आपको मिलेगा और उनके साथ से आप अपने कामों को पूरा कर पाएंगे। काम के संबंध में कुछ लोगों से जान पहचान होगी, चाहे वो फ़ोन के ज़रिए हो, इंटरनेट के ज़रिए हो, लेकिन कुछ लोगों से जान पहचान होगी जो आपके काम आएगी आने वाले समय में।
अगर आप सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं तो सोशल मीडिया के ज़रिए आपको कुछ अच्छा खुशी का समाचार सुनने को मिलेगा। प्रेम जीवन में ठीक ठाक ही समय ये रहेगा। हालांकि आप, आपकी इस समय कुछ बातों को लेकर बहस हो सकती है अपने प्रियतम के साथ, तो वहाँ थोड़ा सा संयम आपको ज़रूर रखना होगा। लेकिन दाम्पत्य जीवन बेहद शानदार रहेगा। दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ता हुआ नजर आएगा। एक दूसरे के प्रति इज्जत और समझदारी का भाव आपका बढ़ेगा। नौकरी करने वाले लोगों को इस समय अपने काम से थोड़ी सी निराशा ज़रूर हो सकती है और आपके मन में ऐसे सवाल भी आ सकते हैं कि क्यों ना नौकरी को बदल लिया जाए, या फिर आपके मन में कुछ ऐसे सवाल भी आ सकते हैं कि अब आगे क्या करना है, क्योंकि नौकरी में कुछ समस्याएं पैदा ज़रूर हो सकती हैं कुछ लोगों के लिए। लेकिन यहाँ आपको अपना धैर्य दिखाना होगा और धैर्य के साथ अगर आप काम करते हैं तो निश्चित रूप से मानसिक रूप से भी आप स्वस्थ रहेंगे और आने वाला समय आपके लिए कई तरह के अच्छे अवसर भी लेकर आएगा। तो आपको सब कुछ संयम के साथ करना है, धैर्य के साथ करना है। इस समय आपको अपनी रिश्त किसी रिश्तेदारी से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। अगर आपका कोई दोस्त, आपके परिवार के लोग कहीं दूर रहते हैं तो उनकी तरफ से ये कोई खुशखबरी आ सकती है। तो ये ऐसा दिन होगा कि जब आपका मन काफ़ी प्रफुल्लित होगा। तो ऐसी मीठी मीठी यादों को संजो कर आपको रखना है, ताकि ऐसी मीठी यादों को आप जब भी याद करें तो आपका दिल झूम सके। इस समय आपकी कंपनी के ज़रिए आपको कुछ ऐसे काम सौंपे जा सकते हैं जिनमें आपका वक्त ज़्यादा लगेगा, यानी आपके ऊपर कार्यभार भी सौंपा जा सकता है। जो लोग घर बैठकर काम कर रहे हैं, वर्क फ्रॉम होम की स्थिति में हैं, तो कंपनी की तरफ से कुछ ऐसे काम ज़रूर दिए जा सकते हैं जिनमें आप काफ़ी व्यस्त हो जाएं और उस व्यस्तता के कारण आपको थकान भी हो जाए। तो आपको ये काम एक चुनौती लेकर आपको ये काम पूरा करना है, क्योंकि इस काम को पूरा करने के बाद निश्चित रूप से आपकी सराहना होगी, आपकी प्रशंसा होगी। आपके जो काम निजी काम थे और वो रुके हुए थे तो उन्हें पूरे करने का समय अब आ गया है, उन्हें आप पूरे करते हुए दिखाई देंगे। अगर आप किसी उद्योग से जुड़े हुए हैं और या फिर किसी दूस किसी व्यक्ति से आपका लेन देन है तो आपको आर्थिक फ़ायदे का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस समय आपको कुछ नया मौका मिल सकता है जो आपको आकर्षित कर सकता है। ये मौका कुछ भी हो सकता है, बस इस मौके को आपको देखना है कि आप उस मौके का फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। ये भी हो सकता है कि ये आपके लिए एक सुनहरा मौका हो, तो अगर ऐसा होता है तो उसे हाथ से बिल्कुल भी नहीं आपको जाने देना है।
अगर पिछले कुछ दिनों में आपके साथी से आपकी अनबन हुई थी, प्रेमी से आपकी अनबन हुई थी, तो थोड़ी राहत ज़रूर मिलती हुई नजर आएगी प्रेमिका से, प्रेमी से। आपको, आप अगर अकेले रहना पसंद करते हैं और पिछले किसी झगड़े को लेकर चिंतित थे तो अभी चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे झगड़े अब आपके ज़िंदगी में मनमुटाव पैदा नहीं करेंगे। वो जो झगड़े हैं वो सुलझते हुए नज़र आएंगे और उनका प्रभाव, दुष्प्रभाव आपके रिश्तों पर भी नहीं पड़ेगा। आप अपने रिश्तों को फिर से राह पर लेकर आएंगे, लेकिन दाम्पत्य जीवन बेहद अच्छा रहेगा, पारिवारिक जीवन भी बेहद अच्छा रहेगा। परिवार का साथ आपको मिलेगा और परिवार आपको सपोर्ट करता हुआ भी दिखाई देगा आपके सभी कार्यक्षेत्र में। देखिए, यहाँ आपका व्यक्तित्व बेहद खास होने वाला है। इन दो दिनों में आपके व्यक्तित्व में काफ़ी निखार देखने को मिलेगा। यानी एक तो आप सबके साथ संयम से पेश आने वाले हैं, धैर्य से सभी कामों को करने वाले हैं, अपने ज़रूरी जो काम है उनको निपटाने वाले हैं। इसके अलावा देखिए, 2 मई का जो दिन है वो सीता सप्तमी का दिन है, जो बेहद खास माना जाता है। इस दिन का आपको ज़रूर लाभ उठाना चाहिए। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह योग्य हैं, या आपकी पुत्री, आपका पुत्र विवाह योग्य है और रिश्ता नहीं हो पा रहा है, काफ़ी समय भी हो गया है, तो ऐसे में इस सीता सप्तम, सीता नवमी के दिन आपको विधि विधान से पूजा अर्चना ज़रूर करनी चाहिए और व्रत रख सकें तो व्रत रखिए। जो शादी योग्य है वो भी व्रत रख सकते हैं, या माता पिता हैं तो वो भी व्रत रख सकते हैं। इस दिन व्रत रखें, विधि विधान से पूजा अर्चना करें और सीता जन्म की कथा भी पढ़ें। और ये कथा और पूजा का जो समय है वो है 2 मई को सुबह ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट तक है। तो आप ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट तक विधि विधान से पूजा अर्चना करें और फिर कथा भी पढ़ें। इससे क्या होगा, जो विवाह में बाधाएं आ रही हैं, अगर वर या वधू इनकी तलाश है और नहीं मिल रहे हैं, तो ये बाधाएं आपको दूर होती हुई दिखाई देंगी। इसीलिए इस कार्य को आप ज़रूर करें। ये जो सीता नवमी का दिन होता है, कहा जाता है कि वैशाख युग में, वैशाख शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को त्रेता युग में इस सीता माता का जन्म हुआ था, जो माँ लक्ष्मी का स्वरूप थी। इसीलिए इस दिन व्रत और उपवास किया जाता है और उनकी कृपा से ऐसी जो समस्याएं हैं, जीवन में जो परेशानी आ रही हैं, वो दूर होती हैं। इसलिए इस दिन का लाभ आपको ज़रूर उठाना चाहिए। बाकी ये जो दोनों दिन हैं आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे, आपके व्यक्तित्व को निखारने वाले सिद्ध होंगे, क्योंकि यहाँ जो, जो आपके लिए जो चंद्रमा की स्थिति है वो बेहद अच्छे योग आपके लिए बना रही है। आपको निश्चित रूप से कुछ ना कुछ समाचार अच्छा सुनने को मिलेगा, जो सुनकर आपका दिल प्रसन्न हो जाएगा।
बाकी प्रेम जीवन के लिए बहुत अच्छा, बहुत ही शानदार ये समय आपके लिए रहने वाला है। आप इन दो दिनों में एक उपाय ज़रूर कर सकते हैं। इन दो दिनों में आप सूर्योदय सूर्योदय जब होता है उस समय सूर्य को अर्घ्य ज़रूर दें। सूर्य आपकी राशि के स्वामी भी हैं और आपको सूर्य उदय के समय सूर्य को अर्घ्य देना बेहद खास होगा। एक तो आपके अंदर जो उग्रता होती है उस पर थोड़ा सा संयम रहेगा आपका, उस पर आप थोड़ा संयम बनाकर चलेंगे और साथ ही उसका प्रभाव आपके जीवन में पॉजिटिव देखने को मिलेगा। इसलिए आपको प्रतिदिन सूर्य को अर्घ्य जरूर देना चाहिए। देखिए, सीता नवमी की कथा हम भी आपके लिए अपने चैनल पर लेकर आएंगे। आप चाहे तो वहाँ से कथा सुन सकते हैं या फिर आप कहीं पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। दूसरी वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।